क्या आप भी EPF और ESIC के चालान जमा नहीं कर रहे हैं? दोस्तों, अगर आप EPF और ESIC के चालान नहीं जमा कर रहे हैं तो आपको EPF और ESIC डिपार्टमेंट से रिकवरी का लेटर जरूर आएगा। दोस्तों, बहुत से हमारे एम्प्लॉयर ऐसे होते हैं जो EPF और ESIC का कोड तो ले लेते हैं, लेकिन वह चालान या उनको कंप्लाइज नहीं करते अपनी फर्म को। तो दोस्तों, ये बहुत बड़ी गलती करते हैं। अगर आपने ऐसा किया तो आपके पास अवश्य EPF और ESIC डिपार्टमेंट से रिकवरी का लेटर प्राप्त होगा। दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा कि आपको वह लेटर किस तरीके से आपके ईमेल या एड्रेस के जरिए आपको भेजा जाता है। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं रोहित राजौरिया एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel EPF and ESIC expert में। दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि यह लेटर किस तरीके से आता है और कितनी पेनल्टी आपको पे करनी होती है और कितनी परसेंट EPF और ESIC डिपार्टमेंट लगाता है आपके चालान की रिकवरी के ऊपर। दोस्तों, यह रिकवरी इसलिए आती है कि अगर मान के चलिए आपने चालान जमा नहीं किया है या आप चालान जमा कर रहे हैं लेकिन लेट जमा कर रहे हैं, तो वह सारी चीज़ें EPF और ESIC डिपार्टमेंट वाले ऑनलाइन देखते हैं और उसी के जरिए आपको रिकवरी लेटर भेजते हैं। चलिए दोस्तों, मैं आपको बताता हूं कि वह लेटर किस तरीके से आता है। दोस्तों, यहाँ से मैं आपको बताऊंगा लेटर जो हर एक एम्प्लॉयर के पास ऐसा लेटर आता है अगर आप EPF और ESIC कंप्लाइज नहीं करते हैं तो। देखिए दोस्तों, ऐसा लेटर आपके पास भी कभी ना कभी आया होगा, जैसे कि बहुत से एम्प्लॉयर के पास ऐसा लेटर आता है तो वो पूछते हैं कि सर हम ये लेटर आने के बाद क्या करें। देखिए दोस्तों, ये दिखा रहा है श्रम एवं रोजगार मंत्रालय भारत सरकार कर्मचारी राज्य बीमा निगम इंदौर मध्य प्रदेश से आया हुआ है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपका एम्प्लॉयर नेम, जो भी आपकी कंपनी का नाम है, उसके बाद एम्प्लॉयर संख्या, जो आपका ESIC नंबर है। और दोस्तों यहाँ पे दिखा रहा है, इसमें देखिए आपको दिखा रहा है कि जिनके लिए कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम की धारा 40 के अनुसार नियोजक द्वारा देय अंशदान समय अवधि में जमा करना अपेक्षित था, परंतु नियोजक द्वारा संलग्न विवरण में दिए गए ब्यौरे के अनुसार कर्मचारी राज्य बीमा अधिनियम के अधीन बनाए गए विनियम 1950 में यथा निर्धारित रीति और तय समय के भीतर अंशदान का भुगतान करने में चूक की है। दोस्तों, अगर आप भी, अगर आपके पास भी ये लेटर आया है और आपने अभी तक पेनल्टी नहीं भरी है तो दोस्तों ये आपको वापस दोबारा से लेटर भेजते रहेंगे और आपको कुछ इस तरीके से आपको बताएंगे कि आप जल्दी से जल्दी इस पेनल्टी को भरें। देखिए दोस्तों, आपको दिखा रहा होगा उक्त कारखाने स्थापना के नियोजक के रूप में कंपनी के मालिक का नाम, कृपया 15 दिनों के भीतर कारण बताएं और संलग्न जो राशि है वो जमा करें। दोस्तों, अगर आपके पास ये लेटर आ गया है और आपने अगर 15 दिन के अंदर इस लेटर का जवाब बनाकर नहीं दिया है तो ये वापस आपको लेटर भेजेंगे और डबल पेनल्टी के साथ उस लेटर को आपके पास सेंड किया जाएगा। तो मेरा निवेदन है कि जब भी आपके पास इस तरीके से लेटर आते हैं तो आपको ये जो पेनल्टी है, पेनल्टी तो दोस्तों मैं आपको बताऊं भरनी ही पड़ेगी। बहुत से हमारे कंप्लायर जो EPF ESIC complies करते हैं वो कहते हैं कि पेनल्टी नहीं भरनी पड़ेगी, लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगर ये लेटर आपके पास आया है तो आपको पेनल्टी भरनी पड़ेगी। लेकिन मैं एक बात बता दूं, पेनल्टी का कारण हम बने ही क्यों? अगर हम EPF और ESIC का जो कंप्लाइज है उसे समय से पहले हम अगर कंप्लाइज करें तो आपको ये नौबत आएगी ही नहीं। अगर आप हर 15 तारीख के अंदर EPF और ESIC के चालान का भुगतान करते हैं तो आपको कभी ये दिक्कत नहीं आएगी। दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है वो इसलिए आई है, देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसमें दिखा रहा है कि आपने जो चालान है वो लेट अवधि में जमा किए हैं। तो दोस्तों यहाँ पे इन्होंने पाँच परसेंट, पंद्रह परसेंट, दस परसेंट के हिसाब से पेनल्टी लगाई हुई है, जैसे कि ये लगाते आ रहे हैं। देखिए दोस्तों कभी-कभी छब्बीस दिन हो जाते हैं, मान के चलिए आपने किसी भी तारीख के पंद्रह तारीख तक आपने चालान बना दिया लेकिन आपने उसको पे ही नहीं किया है, आपको एक महीना या एक महीने से ऊपर हो गया है, तो आपको कुछ इस तरीके से पेनल्टी भरनी पड़ेगी। तो दोस्तों इस तरीके से ये लेटर आते हैं ESIC की तरफ से। तो मेरा निवेदन है कि आप अगर एक EPF और ESIC कंप्लाइज करते हैं तो आपसे मेरा विनम्र निवेदन है कि आप हर माह की पंद्रह तारीख के अंदर EPF और ESIC का भुगतान अवश्य करें, नहीं तो आपको कुछ इस तरीके से दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और ऐसी हेल्पफुल जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को Subscribe जरूर करें। दोस्तों मैं ऐसे ही आपके लिए EPF ESIC से रिलेटेड वीडियो लेके आता रहूँगा। धन्यवाद। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और हमारे चैनल को Subscribe जरूर कर देना। और दोस्तों आप हमें कमेंट करके बताएं कि आपको ESIC के तरफ से किस टाइप की वीडियो चाहिए या किस टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए EPF और ESIC से रिलेटेड। और दोस्तों बेल आइकन को आप जरूर प्रेस करें जिससे जो भी नई नई अपडेट्स है वो आपको नोटिफिकेशन के द्वारा मिलती रहेगी। धन्यवाद।